amitabh bachchan से क्यों डरी mala sinha? एक फिल्म के बाद फिर कभी नहीं किया साथ में काम। ऐसा क्या हुआ उन दोनों के बीच में? तो दोस्तों हम आपको बताते हैं ऐसा क्या हुआ उनके बीच में। तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम आपको बताते हैं, फिल्म इंडस्ट्री में हमेशा ये एक बड़ा मुद्दा है, खास तौर पर जो बड़े सितारे होते हैं उनका सेट पर या किसी भी फिल्म के प्रोग्राम में देर से आना है, ये बड़ा मुद्दा होता है। लेकिन वो इस बात की परवाह नहीं करते हैं कि लोग उनका इंतजार कर रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे एक्टर्स कुछ एकदम वक्त के पाबंद। अभी हाल ही में मैं एक इंटरव्यू अमोल पालेकर का सुन रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि लंबा अरसा हुआ उन्हें इस इंडस्ट्री में। उन्होंने कहा कि मेरे समय में मैंने सिर्फ तीन लोगों को देखा जो वक्त के बड़े भवन हैं। एक देव आनंद, दूसरे amitabh bachchan और तीसरे अमोल पालेकर। आज हम यहां amitabh bachchan की वक्त की पाबंदी की बात करेंगे। amitabh bachchan कहीं भी समय से पहले ही पहुंचते हैं, वो किसी को इंतजार नहीं कराते हैं। इस फिल्म इंडस्ट्री में उनको 50 साल से ऊपर हो गए। हर कोई उनकी तारीफ करता है और ऐसा नहीं है कि समय के साथ साथ amitabh bachchan ने ये बात सीखी हो। वो शुरू से बहुत अपने वक्त के और दूसरों के वक्त के पाबंद रहें। amitabh bachchan की फिल्में चली या ना चली, वो जरूर हमेशा समय के साथ चले। 1971 में उनकी पहली फिल्म आई थी सात हिंदुस्तानी और उसी साल उन्होंने अपनी पहली सोलो हीरो के रूप में फिल्म साइन की थी संजोग। इस फिल्म में उनके साथ दो हीरोइन mala sinha और अरुणा ईरानी। फिल्म की शूटिंग जो थी वो अगस्त 1971 में शुरू हुई थी और 1972 में ये फिल्म रिलीज हुई थी। तो amitabh bachchan के वक्त के पाबंद होने का जो किस्सा है ये बिल्कुल इसी शुरुआती दौर का है और इसी फिल्म का है। दरअसल अमिताभ तो इस फिल्म में नए थे, mala sinha उनसे काफी सीनियर थे और अमिताभ जो है वक्त एकदम समय से सेट पर पहुंचने के आदी थे। अब फिल्म में जो था mala sinha और amitabh bachchan का रोल ऑलमोस्ट पैरेलल था। अब mala sinha सीनियर एक्ट्रेस होने के बावजूद जब सेट पर पहुंचती थी तो देखती थी कि अमिताभ उनसे पहले आ चुके हैं। कई बार mala sinha लेट भी हो जाती थी। अब इसका असर जो है निश्चित रूप से जो है वो शूट पर पड़ता था, लेकिन अमिताभ कभी कोई शिकायत वैसे भी नहीं करते थे।
लेकिन जब लगातार ये बातें होने लगीं तो mala sinha को लगा कि नहीं, ये उनकी तरफ से ठीक कि जो उनका कोर को स्टार है, को एक्टर जो है वो एकदम समय से आ जाता है और कभी भी इसमें आगे पीछे नहीं होती, कभी देरी नहीं होती। तो इस बात ने mala sinha को इतना डर लगने लगा उनकी वक्त की पाबंदी ने, amitabh की वक्त की पाबंदी ने इतना एक तरह से डरा दिया कि वो सुबह छह बजे उठ जाती थी और अपना मेकअप वगैरह करने लगती थी, जिसे नौ बजे की अगर शिफ्ट है तो वो एकदम समय से पहुंच जाए। और बिल्कुल हुआ ये हुआ कि वो समय से पहुंचने लगे, लेकिन आश्चर्य उन्हें तब हुआ कि कई बार जब वो तैयार होकर जल्दी समय से कुछ पहले भी स्टूडियो में पहुंच गई, उन्होंने देखा कि गेट बंद है, पर वो ये देखकर हैरान हो जाती थी कि amitabh bachchan तब भी वहां मौजूद है, उस गेट जो बंद है उसके बाहर, और वो चौकीदार के साथ बैठकर आराम से रहे हैं कि कब स्टूडियो का गेट खुलेगा और वो अंदर जाएंगे और एकदम समय के साथ ले वो प्रेजेंट रहेंगे। तो amitabh की वक्त की पाबंदी के ऐसे बहुत सारे किस्से हैं और लोग यूं ही उनकी तारीफ नहीं करते हैं। mala sinha और amitabh bachchan की ये पहली और एकमात्र फिल्म थी जो जिसमें वो लीड पेयर के रूप में थे। इसके बाद वो कभी साथ में नहीं आए, लेकिन amitabh की इस बात ने वक्त की पाबंदी की बात में mala sinha को एक तरह से डिसिप्लिन किया। उनको मतलब भले ही वो सीनियर थी, उनसे वो समय से पहुंचने लगी। और amitabh के बारे में तो जैसा मैंने कहा कि वो है ही, चाहे कोई फिल्मी कार्यक्रम हो, चाहे फिल्म की शूटिंग हो, हमेशा जो है वो वक्त पर सेट पर या कार्यक्रम में हो। तो इस तरह की जो है बातें बहुत सारे लोग करते हैं कि हमें वक्त पर आना। गोविंदा के बारे में तो कहा जाता है कि उनका करियर अगर फिल्म इंडस्ट्री में खराब हुआ है तो उसकी एक बहुत बड़ी वजह जो है वो उनकी लेट लतीफी है। फिल्म इंडस्ट्री का उसूल ही यही है कि जब तक आप चल रहे होते हैं हर कोई आपके नखरे उठाता है, हर कोई जो है वो आपको सिर पर बिठा के रखता है। राजेश खन्ना के बारे में भी ये बात कही जाती थी कि वो जब उनका सेट पर कॉल टाइम हुआ करता था तब वो सोकर उठा करते थे और जब वो पहुंच जाते थे और तभी शूटिंग शुरू होती थी। जीवन शत्रुघ्न सिन्हा के बारे में भी इस तरह दोनों तो कसम शुरुआती दौर में जब उनको वो समय से पहुंचते थे और दूसरे लोग जो स्टार्स थे उनसे बड़े वो देर से आते थे। तो कहा जाता है कि शत्रुघ्न सिन्हा ने कसम खा ली थी कि जब मैं स्टार बन जाऊंगा तो फिर मैं सबको इंतजार करूंगा, तो और कराया उन्होंने, मानते भी हो इस बात को तो खैर ये समय की बात है। लेकिन amitabh ने कभी इस बात में भेदभाव नहीं किया कि वो कभी सीनियर है या जूनियर है, वो अपने हिसाब से समय के पाबंद रहें। निश्चित रूप से आप फर्क देख सकते हैं और ये बात अपने आप में बहुत कुछ कहती है।
इस तरह की बातें लेकर हम आगे भी आते रहेंगे। तो दोस्तों, आपको amitabh bachchan और mala sinha के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।